नमस्कार, आप देख रहे हैं JK24x7 News और मैं आपके साथ रूपाली गुप्ता। पाकिस्तान इन दिनों बड़ी सियासी उथल-पुथल से गुजर रहा है। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान के खिलाफ विपक्ष की तरफ से लाया गया अविश्वास प्रस्ताव नेशनल असेंबली के डिप्टी स्पीकर कासिम खान सूरी ने रद्द कर दिया है। वहीं डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी ने अविश्वास प्रस्ताव को विदेश साजिश बताया है। कासिम सूरी ने यह भी कहा है कि पीएम के खिलाफ लाया गया अविश्वास प्रस्ताव असंवैधानिक है। उन्होंने सदन की कार्रवाई को 25 अप्रैल तक स्थगित कर दी है। बता दें कि सहयोगी पार्टियों के साथ छोड़ने के बाद ये तय किया माना जा रहा था कि Imran Khan floor test pass नहीं कर पाएंगे। इसके कुछ देर बाद ही पाकिस्तान के राष्ट्रपति आरिफ अल्वी ने सभी को चौंकाते हुए संसद को भंग कर दिया। वहीं स्पीकर के इस फैसले को असंवैधानिक बताते हुए इसके खिलाफ विपक्षी पार्टियों ने सुप्रीम कोर्ट पर दरवाजा खटखटाया है। साथ ही संयुक्त विपक्ष की ओर से मांग की गई है कि मामले की सुनवाई फुल बेंच करे, लेकिन इसे कोर्ट ने ठुकरा दिया है। इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि अगर आप बेंच को लेकर सवाल खड़ा करेंगे तो हम चले जाएंगे और अन्य केसों में भी सुनवाई प्रभावित होगी। साथ ही इमरान खान अगले 15 दिन तक केयरटेकर प्रधानमंत्री बने रहेंगे। उसके बाद किसी को कार्यवाहक प्रधानमंत्री नियुक्त किया जाएगा। न्यूज एजेंसी ने बताया है कि अगले 90 दिनों तक पाकिस्तान में दोबारा आम चुनाव कराए जाएंगे। अब चुनाव के बाद स्थायी प्रधानमंत्री का चयन हो सकेगा। हालांकि केयरटेकर पीएम चुने जाने तक इमरान खान की प्रधानमंत्री के पद पर ही रहेंगे। इसको लेकर राष्ट्रपति कार्यालय से आदेश जारी किए गए हैं। इसी के साथ हमारी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और देखते रहें JK24x7।